नमस्कार, प्रस्तुत है मुन्शी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखीवी कहानी, रहस्य विमल प्रकाश ने सेवाश्रम के द्वार पर पहुँचकर जेब से रुमाल निकाला और पालों पर पड़ीवी गर्द साफ की, फिर उसी रुमाल से जूतों की गर्द जाड़ी और अंदर दाखिल हुआ सुबह को वो रोज टहलने जाता है और लोटती बार सेवाश्रम की देख भाल भी करता है वो इस आश्रम का बानी भी है और संचालक भी सिवाश्रम का काम शुरू हो गया था अध्या पिकाएं लड़कियों को पढ़ा रही थी, माली फूलों के क्यारियों में पानी दे रहा था और एक दरजे की लड़कियां हरी हरी घास पर दौड लगा रही थी विमल को लड़कियों की सेहत का बड़ा खयाल है विमल एक छण वही खड़ा प्रसंद मन से लड़कियों की बाल कड़ा देखता रहा फिर आकर दफ्तर में बैठ गया कलर्क ने कल आई हुई डाक उसके सामने रख दी विमल ने सारे पत्र एक एक करके खोले और सरसरी तौर पर पढ़कर रख दिये उसके मुख पर चिंता और निराशा का धुमिल रंग दोड़ गया उसने धन के लिए समाचार पत्रों में जो अपील निकाली थी उसका कोई असर नहीं हुआ कैसे चलेगी असंस्था लोग क्या इतने अनुदार है वह तन मन से इस काम में लगा हुआ है उसके पास जो कुछ था वह सब उसने इस आश्रम को भेट कर दी अब लोग उससे और क्या चाहते हैं क्या अब भी वह उनकी दया और विश्वास के योगी नहीं वह इसी चिंता में डूबा हुआ उठा और घर पर आकर सोचने लगा कि यह संकट कैसे टले अभी आधा साल भी नहीं गुजरा और आश्रम पर बारह हजार का कर्ज हो गया था साल पूरा होते होते वह बीस हजार तक पहुँचेगा अगर वह लड़कियों की फीस एक एक रुपे बढ़ा दे लेकिन फिर उसका वह आदर्श कहां रहेगा कि गरीब लड़कियों को नाम मात्र फीस लेकर उची शिक्षा दी जाए काश उसे ऐसे अध्यापिकाओं की काफी तादाद मिल जाती जो केवल गुजारे पर काम करती क्या इतने बड़े देश में ऐसे दस बीस पड़ी लिखी देवियां भी नहीं है उसने कई बार अख़बारों में यह जरूरत छपुआई थी मगर आज तक किसी ने जवाब न दिया अब फीस बढ़ाने के सिवा उसके लिए कौन सा रास्ता है इसी वक्त उसके द्वार के सामने एक तांगा आकर रुका और एक माली उतर कर बारामदे में आई विमल ने कमरे के बाहर निकल कर उनका स्वागत किया और उन्हें अंदर ले जाकर एक कुर्सी पर बिठाया देवी जी रूप वती तो न थी पर उनके मुख पर शिष्टता और कुलिंता की आभा जरूर थी औसत कद, चमपई रंग, प्रसन्न मुख, खूब बनी समरीवी मगर उस बनाव समार में ही जैसे एक आभाव की जलक थी विमल के लिए या कोई नई बात नहीं थी जब से उसने सेवाश्रम खोला था, भले घरों की देविया अकसर उससे मिलने आती रहती थी देवी जी ने कुर्सी पर बैठते वे कहा पहले अपना नाम बता दू, मुझे मंजुला कहते हैं मैंने कुछ दिन वे लीडर में आपकी नोटिस देखी थी और उसी प्रयोजन से आपकी सेवा में आई हूँ यो तो आपसे मिलने का शौक बहुत दिनों से था भर कोई अवसरी नहीं निकाल पाती थी और बर्बस आकर आपका कीमती समय नश्ट नहीं करना चाहती थी आपने जिस त्याग और तनमैता से नारियों की सेवा की है उससे आपके प्रती मेरे मन में इतनी शद्धा पैदा हो गई है कि मैं उसे प्रकट करूँ तो शायद आप उसे खुशा मत समझेंगे मेरे मन में भी इसी तरह की सेवा की एक्षा बहुत दिनों से हैं पर जितना सोचती हूं उतना करने ही सकती आपके प्रोचसाहन से संभाव है कि मैं भी कुछ कर सकूँ विमल मौन सेवकों में था अपनी प्रशंसा उसके लिए सबसे कठिन परिक्षा थी उसकी ठीक वही दशा होती जाती थी जैसे कोई पानी में डुपकिया खा रहा हो वह खुद किसी के मुँपर उसकी तारीफ न करता था इसलिए तारीफ के भूके उसे तंग दिल समझते थे वह पीठ के पीछे तारीफ करता था हाँ बुरायां वह मुँपर करता था और दूसरों से भी यही आशा रखता था उसने अपना उखड़ा हुआ पाउं जमाते वे कहा यह तो बहुत अच्छी बात होगी आप शौक से आएं सेवश्रम की दशा तो आपको मालूम ही होगी मैं इस इरादे से यहां नहीं आई हूँ यह तो मैं पहले ही समझ गया था मेरे भी यह आशा नहीं थी यूँ ही कह दिया अच्छा आपका मकान यही है मंजुला देवी का घर लखनव में है जालंदर के कन्या विद्द्याले में सिक्षा पाई है अंग्रेजी में अच्छी लियाकत है घर के काम दंदे में भी कुशल है और सबसे बड़ी बात यह है कि उनके रिदे में सेवा का उत्सा है अगर ऐसी इस्त्री सेवाशम का भार अपने उपर लेले तो कहना ही गया मगर विमल के मन में एक प्रशन उठा पूछा आपके पती भी आपके साथ रहेंगे साधरन सा सवाल था मगर मंजुला को नागवार लगा बोली जी नहीं वो अपने घर रहेंगे वो एक बैंक में नौकर हैं और अच्छा वेतन पाते हैं विमल के मन का प्रशन और भी जटिल हो गया जो आदमी अच्छा वेतन पाता है उसकी पतनी क्यूं उससे अलग काशी में रहना चाहती है केवल इतना ही मुँसे निकला अच्छा मंजुला ने शायद उसके मन का भाव ताड़ कर कहा आपको यह कुछ अनोखी सी बात लगती होगी लेकिन क्या आपके खयाल में शादी का आशय यही है कि इस्त्री पुरुष के दामन के पीछे चिपी रहनी चाहिए विमल ने जोश के साथ कहा हरगिस नहीं जब मैं अपनी जरूरतों को घटा कर सिफर तक पहुँचा सकती हूँ तो किसी पर भार क्यों बनू बेशक हम दोनों में मतभेद है और उसके अनेक कारण है मैं भक्ति और पूजा को मानव जीवन का सत्य समझती हूँ वा इसे लचर समझते हैं यहां तक कि इश्वर में भी उनका विश्वास नहीं मैं हिंदू संस्कृति को सबसे उचा समझती हूँ उन्हें हमारी संस्कृति में एब ही एब नजर आते हैं ऐसे आदमी के साथ मेरा निबाह कैसे हो सकता है विमल खुद भक्ति और पूजा को ढोंग समझते थे और इतनी सी बात पर किसी इस्त्री का पूरुष से अलग हो जाना उनकी समझ में ना आया उन्हें ऐसी कई मिसाले याद थी जहां इस्त्रीयों ने पति के विधर्मी हो जाने पर भी अपने व्रत का पालन किया इस समस्या क्या वैभारिक अंगी उनके सामने था पूछा उन्हें कोई आपत्ती तो ना होगी मन्जुला ने गर्व के साथ कहा मैं ऐसे आपत्तियों की परवाह नहीं करती अगर पुरुष स्वतंत्र है तो इस्त्रीयां भी स्वतंत्र है फिर उसने नर्म होकर करून स्वर में कहा यो कहिए कि हम और वा तीन साल से अलगी है रहते एक ही मकान में हैं लेकिन बोलते नहीं जब कभी वा बीमार पड़ते हैं मैंने उनकी तामीरदारी की है उन पर कोई संकट आया है तो मैंने उनसे सच्ची साहनुभूती की है लेकिन मैं मर भी जाओं तो उन्हें दुख न होगा वा खुशी होंगे के गला चुटा वा मेरा पालन पोशन करते हैं इसलिए उसका गला भराया एक छण तक वा चुप चाप जमीन की और ताकती रही फिर उसे भै हुआ कि कहीं विमल उसे हलका और ओची न समझ रहा हो जो अपने जीवन के गुप तरहस्यों का धुंडोरा पीटती फिरती है इस ब्रह्म को विमल के मन से निकालना जरूरी था उसने उन्हें याद दिलाया कि आज तक किसी ने उसके मुँँ से ये शब्द नहीं सुने यहाँ तक कि उसने अपने मन की व्यथा कभी अपनी माता से भी नहीं कई विमल वा पहले व्यक्ति हैं जिनसे उसने अपने मन के बात कहने का साहस किया और इसका कारण यही है कि वह जानती है कि उनके दिल में दर्द है और एक स्त्री की विवश्टा का वह अंदाजा कर सकते हैं विमल न लजाते वे कहा यह तो आपकी कृपा है जो मेरे बारे में आप ऐसा खयाल रखती है और उनकी मन में मनजुला के प्रति शद्धा उत्पन हुई बहुत दिनों के बाद उसे एक ऐसी देवी नजर आई जो सिध्धान्त के लिए इतना साहस कर सकती है वह खुदी मन ही मन समाच से विद्रोह करता रहता था सेवाश्रम भी उसके मानसिक विद्रोह का ही फल था ऐसी स्त्री के हाथों में वह सेवाश्रम बड़ी खुशी से सौप देगा मनजुला इसके लिए तयार होकर ही आई थी मनजुला के जीवन में आत्मेदान की मात्र ही ज्यादा थी देख को वह इस भावना की पूर्ती का साधन मात्र समझती थी दुनिया की बड़ी से बड़ी विभूती भी उसे शान्ती न दे सकती थी मिस्टर महरा से उसे केवल इसलिए अरूची थी कि वह भी साधारन प्राणियों की भाती भोग विलास के प्रेमी थे जीवन उनके लिए एक्षाओं में बहने का नाम था स्वार्त की सिद्धी में नीती या धर्म की बाधा उनके लिए असहाये थी अगर उनमें कुछ उदारता होती और मनजुला से मतबेद होने पर भी वह उसकी भावनाओं का आदर करते और कम से कम मुख से ही उसमें सहीयोग करते तो मनजुला का जीवन सुखी होता पर उस भले आदमी को पतनी से जरा से भी सहनुभूती न थी और वह हरे एक अफसर पर उसके मार्ग में आकर खड़े हो जाते थे और मनजुला मन ही मन सिमट कर रह जाती थी यहां तक कि उसकी भावनाएं विकास का मार्ग न पाकर टेड़े मेरे रास्तों पर जाने लेगी अगर वह इस आभाव को कला का रूप दे सकती तो उसकी आतमा को उसमें शान्ती मिलती जीवन में जो कुछ मिला उसे कला में पाकर वह प्रसन न होती मगर उसमें वह प्रतिभा, वह रचना शक्ती न थी और उसकी आतमा पिंजडे में बंध पक्षी की भाती हमेशा बेचैन रहती थी उसका अहव भाव इतना प्रचन हो गया था कि वह जीवन से विरक्त होकर बैठ सकती थी वह अपने व्यक्तित्व को स्वतंतर और प्रिथक रखना चाती थी उसे इसमें गर्व और उल्लास होता था कि वह भी कुछ है वह केवल किसी व्रिक्ष पर फैलने वाली और उसके साहरे जीने वाली बेल नहीं है उसकी अपनी एक अलग हस्ती है उसका अपना एक अलग कारेशेत्र है लेकिन यथार्तिताओं के इस जनसार में आकर उसे मालूम हुआ कि आत्मदान का जो आशे उसने समझ रखा था वह सरासर गलत था सेवाश्रम में ऐसे लोग अक्सर आते रहते थे जिनसे थोड़ी बहुत खुशामत करके बहुत कुछ सहायता ली जा सकती थी लेकिन मंजुला का आत्मा भिमान खुशामत पर किसी तरह राजी न होता था उनके यशगान से भरेवे अभिनंदन पत्र पढ़ना उनकी भवनों पर जाकर उन्हें सेवाश्रम की मुआयने का नेवता देना या रेलवे स्टेशन पर जाकर उनका स्वागत करना ये ऐसे काम थे जिनसे उसे हार्दिक रिना होती थी लेकिन सेवाश्रम के संचालन का भार उस पर था और उसे अपने मन को दबा कर और कर्टवे का आदर्श सामने रख कर यह सारी नाजबर्दारियां करनी पड़ती थी यद भी वह इन विद्रोही भावों को मकदूर भर छिपाती थी पर जिस काम में मन न हो वहां उल्लास और उत्सा कहां से आये जिन समझोते से घबरा करवा भागी थी वह यहां और भी विक्रित रूप से उसका पीछा कर रहे थे उसके मन में कटुता आती जाती थी और एकाग्र सेवा की धून मिटती जाती थी इसके विरुद्वा विमल को देखती थी कि उसके चेहरे पर कभी शिकन नहीं आती वही सहास्य मुख वही उत्सर्ग से भरावा उद्भाव वही क्रियाशील वही तनमैता छोटे से छोटे काम के लिए हमेशा हाजिर सिवा स्रम की कोई कन्या या अधापे क्या बिमार पढ़ जाए विमल उसकी तामिरतारी के लिए मौजूद है साहनुभूती का नजाने कितना बड़ा कोश उसके पास है उसमें जरा भी शती नहीं आती उसके मन में किसी प्रकार का संदेह या संशे नहीं है उसने एक रास्ता पकर लिया है और उस पर कदम बढ़ाता चला जा रहा है उसे विश्वास है कि इसी रास्ते से वो अपने धेह पर पहुँचेगा राह में जो यात्री मिल जाते हैं उन्हें अपना संगी बना लेता है जो कलेवा लेकर चला वह संगीयों में बाटकर खाने में आनंद पाता है उसे नित्य परेशानियां उठाने पड़ती है खुशामदे करने पड़ती है अपमान सहने पड़ते है अयोग्य व्यक्तियों के सामने सिर जुकाना पड़ता है भीख मांगने पड़ती है मगर उसे गम नहीं, वो कभी निराश नहीं होता, कभी बुरा नहीं मानता उसके अंदर कोई ऐसी चीज है जो हजारों ठोकरे खाने पर बिज्चियों कितियों उचलती और दोडती रहती है अध्यापिकाई अक्सर साधारण सी बातों पर शिकायते करने लगती है कभी कभी रूट जाती है और सेवाश्रम से विदा हो जाना चाहती है अगर धोबन ने कपड़े खराब धोए या काहरिन ने उनकी साड़ी में दाग लगा दिये या चौकिदार ने उनकी कुत्ते को दुदकार दिया या उनके कमरे में जाडू नहीं लेगी या गवाले वाले ने दूद में पानी मिला दिया तो इसमें सेवाश्रम के अधिकारियों का क्या दोश मगर इनी बातों पर यहां रोना गाना मज जाता है और दुनिया सिर पर उठा ली जाती है और विमल सेवक की भाती अनुने विने करके उनका गुस्सा ठंडा करता है उनकी गुड़किया सुनता है और हस कर रह जाता है फल यह है कि अध्यापेकाओं की उस पर शद्धा होती जाती है वो उसे अपना अफसर नहीं अपना मित्र और बंधु समझती है मगर मंजुला विमल से कुछ खिचती है कभी उससे कोई शिकायत नहीं करती कभी उससे किसी मुआमले में कोई सलाह नहीं लेती यदिपिवध दिल में समझती है कि जिस दुनियादारी को वो आत्मा का पतन कहकर उसे हे समझती है वह वास्ताव में विक्सित मानवता कहीं रूप है फिर भी अपने सिध्धान्त प्रेम के अभिमान को तोर डालना उसके लिए कठीन है और इस अभिमान के होते वे भी विमल की विशुद्ध निस्वार्थ व्यभारिक्ता उसे जबरदस्ती अपनी और खीच दी है उसने साधारन मनुश्य के विशय में अनुभाव से जो मन में सीमा रेखा खीच ली थी विमल उन सबसे उपर था उसमें स्वार्थ का लेश भी नहीं है अभिमान उसे चू भी नहीं गया उसके त्याग की कोई सीमा नहीं मन्जुला के आध्यात्मिक जीवन में मनुश्य का यही सबसे उचा आदर्श था लेकिन विमल को उस आदर्श के समीप देखकर उसे एक प्रकार के हार का बोध होता था आदर्श का महत्व इसी में है कि वह पहुँच के बाहर हो अगर वह साध्य हो जाए तो आदर्श ही क्यों? मन्जुला अपनी आदर्श भावना को और उचा बना कर इस विचार में संतोश पाना चाहती है कि विमल अभी उस आदर्श से बहुत दूर है लेकिन विमल जैसे जबरन उसका शधा पात्र बनता जाता है वह अपने आपको प्रवाह में बहने से रोकने के लिए लकड़ी का सहारा लेती है पर उसके पैरों के साथ वह लकड़ी भी उखड़ जाती है और फिर वह किसी दूसरी रोक की तलाश करने लगती है और अंत में उसे यह सहारा मिल जाता है उसने अपनी तीवरदिष्टी में देख लिया कि विमल उसके कारगुजारियों से संतुष्ट नहीं है फिर वह उससे शिकायत क्यों नहीं करता उससे जवाब क्यों नहीं मांगता उसी तीवरदिष्टी से उसने ताड़ लिया कि विमल उसके रंग रूप से अप्रभावित नहीं है फिर यह शीतलता और उदासिंता क्यों क्या इससे यह सिध नहीं होता कि वह कप्टी या कायर है और उसे वह कितना खुल कर मिलता है कितनी हमदर्दी से पेश आता है तो मंजुला से वह दूर-दूर क्यों रहता है क्यों उससे उपरी मन की बाते करता है वह पहले दिन का निश्कपट व्यवार कहां गया क्या वह यह दिखाना चाहता है कि मंजुला की उसे बिल्कुल परवाह नहीं या उससे केवल इसलिए नाराज है कि वह धनियों के चौकट पर सिर नहीं जुकाती या खुशामत उसे ही मुबारक हो मंजुला सेवा करेगी पर अपने आत्मा विमान को अचूता रख कर एक दिन प्रात्यकाल मंजुला बगीचे में टहल रही थी कि विमल ने आकर उसे प्रणाम किया और उसे सूचना दी कि सेवा श्रम का वार्शिकोत सब नजदीक आ रहा है उसके लिए तैयारियां करनी चाहिए मंजुला ने उदासीन भाव से पूछा यह जलसा तो हर साल ही होता है विमल ने कहा जी हाँ हर साल मगर अपकी ज्यादा समारो करने का विचार है मंजुला मेरे की यह जो कुछ हो सकता है वह मैं करूंगी हलाकि आप जानते हैं कि इस विशे में मैं ज्यादा निपूर नहीं हूँ विमल इसकी सफलता का सारा भार आपके ही उपर है मेरे उपर? जी हाँ, आप चाहें तो यह आश्रम कहां से कहां पहुँच जाए मेरे विशे में आपका अनमान गलत है विमल ने विश्वास भरे स्वर में कहा मेरा अनमान गलत है या आपका अनमान गलत है या बहुत ही जल मालूम हुआ जाता है आज यह पहली प्रेड़ना थी जो विमल ने मंजुला से की जिस दिन से उसने सेवाश्रम उसके हाथों में सौपा था उस दिन से कभी इस विशय में कोई आदेश न दिया था उसे कभी इसका साहस ही न हुआ था मुलाकातों में इधर उधर की बाते ही होकर रह जाती शायद विमल यह समझता था कि मंजुला ने जो त्याग किया है वह काफी से ज्यादा है और उस पर अब कोई और बोज डालना शायद उस पर जुल्म होगा यह शायद वह देख रहा था कि मंजुला का मनी संस्थान में रम जाय तो कुछ कहे आज जो उसने विनह और आग्रह से भरावा आदेश दिया तो मंजुला में एक नई स्फूर्ती दोड़ाई सेवाश्रम में ऐसे निजत्व का अनभा उसे कभी न हुआ था विमल से उसे जो दुरभाव नाई थी वह सब जैसे काई की तरफ फट गई और पूर्ण तनमैता के साथ वह तयारियों में लग गई अब तक वह क्यों आश्रम से इतनी उदासीन थी इस पर उसे आश्चेरे होने लगा एक सप्ताह तक वह दिन रात महमानों के आदर सत्कार में व्यस्त रही खाने तक की फूर्सत न मिलती थी दोपहर का खाना तीसरे पहर मिलता कोई महमान किसी गाड़ी से आता तो कोई किसी गाड़ी से अकसर उसे रात को भी स्टेशन जाना पड़ता उस पर तरह तरह के कर्तबों का रिहलसल भी कराना पड़ता और अपने भाशन की तयारी अलग इस साधना का पुरसकार तो मिला कि जलसा हर एक द्रिष्टी से सफल रहा और कई हजार की रकम चंदे में मिल गई मगर जिस दिन महमान रुकसत हुए उसे दिन मंजुला को नए महमान का स्वागत करना पड़ा जिसने तीन दिन तक उसे सिर्न उठाने दिया ऐसा बुखार उसे कभी न आया था तीन दिनों में ही ऐसी हो गई जैसे बरसों की बीमार हो विमल भी दौर धूप में लगा हुआ था पहले तो कई दिन पंडाल बनवाने में और महमानों की दावत का इंतिजाम करने में लगा रहा जलसा खत्म हो जाने पर जहां जहां से जो सामान आये थे उन्हें सहेच सहेच कर लोटाने भी पड़े मंजुला को धन्यवाद देने भी ना सका किसी ने कहा जरूर कि देवी जी बीमार है मगर उसने समझा थकान से कुछ हरारत हो आई होगी ज्यादा परवाह न की लेकिन चौते दिन खबर मिली कि बुखार अभी तक नहीं उत्रा और बड़े जोर का है तो वो बदहवास दोडता हुआ और अपरादी भाव से उसके सामने जाकर खड़ा हो गया और बोला अब कैसी तबियत है आपने मुझे बुला क्यों न लिया मंजुला को ऐसा जान पड़ा जैसे एका एक बुखार हलका हो गया सिर का दर्द भी शान्त हुआ जान पड़ा लेटी लेटे विवश आँखों से ताक्तिवी बोल उठी बैठ जाएए आप खड़े क्यों हैं फिर मुझे भी तो उठना पड़ेगा विमल ने इस भाव से देखा मानो उसका बस होता तो यह सारा ताप और दर्द खुद ले लेता फिर आग्रह से बोला नहीं नहीं आप लेटे रहें मैं बैठ जाता हूँ इसका अपराधी मैं ही हूँ मैंने ही आपको इतने बड़े जहमत में डाला मुझे शमा कीजे मैंने आपसे वह काम लिया जो मुझे खुद करना चाहिए था मैं अभी जाकर डॉक्टर को बुला लाता हूँ क्या कहूँ मुझे जरा भी खबर ना हुई फिजूल कामों में ऐसा फसा रहा कि बस और उसने पीट फेरी ही थी कि मनजुला ने हाथ उठा कर मना करते वे का नहीं नहीं डॉक्टर की कोई जरूरत नहीं आप जरा भी परिशान नहूँ मैं बिल्कुल अच्छी हूँ कल तक उठ बैटूंगी उसके मन में और कितनी ही बाते उठी मगर उसने होट बंद कर लिये इस आवेश में न जाने क्या-क्या बख जाएगी अभी तक विमल ने शायद उसे देवी समझ कर उसके सामने सिर जुकाया है उससे दूर अवशरा है मगर इसलिए नहीं कि वह समीप नहीं आना चाहता बलकि इसलिए कि अपने सरलता में अपनी साधना में उसके समीप आने में वह जिजगता है कि कहीं देवी को नागवार न गुजड़े विमल ने अपने मन में उसे जिस उचाई के स्थान पर बैठा कर रखा था उससे नीचे वह ना आएगी विमल को मालूम नहीं कि वह कितना सात्विक, कितना विशालात्मा पुरुश है ऐसे आदमी की स्मृति में हमेशा के लिए एक आकाश में उड़ने वाली निश्कलंक, निश्कपट सती की धुंदली चाया छोड़ जाना कितना बड़ा मोह है उसने विनोध भाव से कहा हाँ क्यूं नहीं, क्योंकि आप तो मनुशे हैं और मैं काठ की पुतली नहीं, आप देवी हैं नहीं, एक नादान औरत आपने जो कुछ कर दिखाया है वह तो मैं सो जन्मों में भी नहीं कर सकता था उसका कारण भी आपने सोचा है यह स्त्री की विज़न नहीं, उसकी हार है अगर इन दोशों के साथ में स्त्री नहोकर पूरुश होती तो शायद इसकी चोथाई सफलता भी न मिलती यह मेरी जीत नहीं, मेरी नारित्व की जीत है रूप तो असार वस्तु है, जिसकी कोई हकीकत नहीं वह धोखा है, फरेब है दुरुबलताओं को पीछे छिपाने का एक परदा मात्र विमल ने आवेश में कहा यह आप क्या कहती है मंजुला देवी रूप संसार का सबसे बड़ा सत्य है रूप को भयंकर समझ कर हमारे महात्माओं और पंडितों ने दुनिया के साथ घोर अन्याई किया है मंजुला की सुन्दर छवी गर्व के प्रकाश्चे चमक उठी रूप को असत्य समझने के प्रयास में वह सदैव असफल रही थी और अपने निष्ठा और भक्ती से मानो अपने रूप का प्राश्चित कर रही थी उसी रूप के इस समर्थन ने एक छण के लिए उसे मुग्द कर दिया और वह समाल कर बोली आप धोखे में हैं विमल बाबू मुझे शमा कीजिए मगर ये रूप की उपासना आप में कोई नई बात नहीं है मर्दों ने हमेशा रूप की उपासना की है थोड़े पंडितों या महात्माओं ने चाहे रूप की निंदा की हो मगर मर्दों ने प्राया रूपा सक्ति का ही प्रमान दिया है यहां तक कि रूप के लिए धर्म की परवाह नहीं की और उन पंडितों और महात्माओं ने भी जबान या कलम में चाहे इसके विरुद्ध कितना भी वे शुगला हो लेकिन अन्ताकरण में वे उसकी पूजा ही करते हैं जब कभी रूप ने उनकी परिक्षा ली है उनकी तपस्या पर विजय पाई है फिर भी जो असत्य है वह तो असत्य ही रहेगा रूप का आकरशन किवल बाहरी आँखों के लिए है ज्यानियों की निगाह में उसका कोई मुल्ले नहीं है कम से कम आपके मुख से तो मैं रूप का या बखान नहीं सुन सकती क्योंकि मैं आपको देव दुले समझती हूँ और दिल से आप पर शद्धा रखती हूँ विमल विछिप्त सा जमीन की तरफ ताकता रहा और बराबर ताकता ही चला गया जैसे वो मूर्चा वस्था में हो फिर चौक कर उठा और अपरादियों की भाती सिर जुकाए संदिक्त भाव से कदम बढ़ाता हुआ कमरे से निकल गया और मंजुला निश्चिन्त बैठी रही उस दिन से एक आएक विमल का सारा उत्साह और कर्मनेता जैसे ठंडी पड़ गई जैसे उसमें अब अपना मूह दिखाने की हिम्मत नहीं मानु इस रहस्य का परदा खुल गया और चारो तरफ उसकी हसी उड़ रही हो वह अब सेवाश्रम में भी बहुत कमाता है और आता भी है तो अध्धा पिकाउं से कुछ बात नहीं करता सबसे जैसे मूह चुराता फिरता है मंजुला को मिलने का कोई अवसर नहीं देता और जब मंजुला हार कर उसके घर जाती है तो कहला देता है कि वह घर में नहीं है हालाकि वह घर में ही चिपकर बैठा रहता है और मंजुला उसके मनो रहस्य को समझने में आसमर्थ है विमल ने अपनी साधना और सद्भावना से उसे अपनी और आकरशित कर लिया है इसमें कोई संदेह नहीं वो एक नारी की गहरी अंतर डिष्टी से देख रही है कि विमल भी उसका उपासक बन बैठा है और जराभी प्रोचाहन पाने पर अपने आपको उसके चर्णों पड़वर डाल देगा उसने बर्सों से जो जिन्दगी बसर की है उसमें प्रेम नहीं है सेवा और करतवे का दामन पकड़ कर भी उसे अपनी अपूर्णता का ज्यान होता रहा है जिस पुरुष से उसका प्रेम नहीं है न विश्वास है उसके प्रतिवा किसी तरह का नातिक या धार्मिक बंधन नहीं स्विकार करती वो अपने को स्वच्चंद समझती है चाहे समाज उसकी स्वच्चंदता न माने पर उसकी आत्मा इस विशे में अपने आपको आजाद समझती है मगर विमल की नजरों में आदर और भक्ति पाने का मोह उसमें इतना प्रबल है कि वह उस स्वचंदता की भावना को सीर उठाने नहीं देती वह विमल से संसर्गी की घनिष्टता तो चाहती है पर अत्मा भिमान की रक्षा करते वे इसके साथ ही विमल के पवित्र और निर्मल जीवन में वह दाग नहीं लगाना जाती उसने सोचा था कि विमल को दवा का हलका सा घूट पिला कर वह स्वस्त कर देगी वह स्वस्त होकर उसके मनो ध्यान में आएगा फूलों को देखकर प्रसन्न होगा हरी हरी दूप पर लेटेगा पक्षियों का गाना सुनेगा उससे वह इतना ही संसर्ग चाहती थी दीपक के प्रकाश का आनंद तो दीपक से दूर रहकर ही लिया जा सकता है उससे स्पर्श करके तो वह अपने आपको जला सकता है मगर अब उसे मालूम हुआ कि दवा की वह घूट बाधा को हरने के बदले एक दूसरा रोक पैदा कर गई मिमल में निरलोप होकर रहने की शक्ती न थी वज जिस चीज की ओर जुकता था तन मन से उसी का हो जाता था और जब खीचता था तो मानो नाता ही तोड़ लेता था उसके इस नए वेभार को मनजुला अपना अपमान समझती है और मन यहां से उचाठ हो जाता है आखिर एक दिन उसने विमल को पकड़ी लिया मनजुला जानती थी कि विमल रोज दरिया किनारे सैर करने जाता है एक दिन उसने वहीं जाकर घेरा और अपना इस्तिफा उसकी हाथ में रख दिया विमल के गले में जैसे फासी पड़ गई जमीन की और ताक्ता हुआ बोला ऐसा क्यों? इसलिए कि मैं अपने आपको इस काम के योगे नहीं पाती संस्ता तो खूब चल रही है फिर भी मैं यहाँ रहना नहीं चाहती मुझसे कोई अपराद हुआ है? आप अपने दिल से पूछिए विमल ने इस वाक्य का वा आशय समझ लिया जो मंजुला की कलपना से कोसो दूर था उसके मुख का रंग उड़ गया और जैसे रक्त की गती बंध हो गई उसके पास इसका कोई जवाब न था ऐसा फैसला था जिसकी कहीं अपील न थी आहत स्वर में बोला जैसी आपके एक्षा मुझ पर दया केजिए मंजुला ने आदर होकर गहा तो मैं चली जाओं जैसी आपके एक्षा और वह जैसे गले का फंदा छुड़ा कर भाग खड़ा हुआ मंजुला करून नेत्रों से उसे देखती रही मानो सामने कोई नौका डूबी जा रही हो चाबु खाकर विमल फिर सेवाश्रम की गाड़ी में जुद गया कह दिया गया कि मंजुला देवी के पती बीमार थे वह चली गई कामकाजी आदमी प्रेम का रोग नहीं पालता उसे कविता करने और प्रेम पत्र लिखने और ठंडी आहे भरने की फोरसत कहा उसके सामने तो कर्तव्य है प्रगती की एक्षा है आदर्श है विमल भी कामदंदे में लग गया हाँ कभी-कभी एकांत में मंजुला की याद आ जाती थी और लज्जा से उसका मस्तक आप ही आप जुक जाता था उसे हमेशा के लिए सबक मिल गया कि ऐसी सती साध्वी के प्रती उसने कितनी बेहूदगी की तीन साल गुजर गया गर्मियों के दिन थे विमल अपकी मनसूरी के सायर करने गया हुआ था और एक होस्टल में ठहरा था एक दिन बैंड स्टैंड के समीब खड़ा हुआ बैंड सुन रहा था कि बगल की बेंच पर मनजूला बैठी वी नजर आई अभूशनों और रंगों से जगमगाती वी उसके पास ही एक युवक कोट पैंड पहने वे बैठा था दोनों मुस्कुरा मुस्कुरा कर बाते कर रहे था दोनों के चेहरे खिले दोनों प्रेम के नशे में मस्त विमल के मन में सवाल उठा यह युवक कौन है मनजूला का पती तो नहीं हो सकता यह संभावे की उसका पती ही हो दमपती में अब मेल हो गया होगा उसे मंजुला के सामने जाने का साहस न हुआ दूसरे दिन वा अंग्रेजी तमाशा देखने सिनेमा हॉल गया था इंटर्वल में बाहर निकला तो कैफे में फिर मंजुला दिखाई दी सेर से पाउं तक अंग्रेजी पहनावे में वही कलवाला युवक आज भी उसके साथ था आज विमल से जब्द न हो सका इसके पहले कि वह मन में कुछ निश्चे कर सके वह मंजुला के सामने जाकर खड़ा हो गया मंजुला उसे देखते ही सन्नाटे में आगी मुँपर हवाईया उड़ने लगी मगर एक ही चड़ में उसने अपने आपको सम्हाल लिया और मुस्कुरा कर बोली हेलो विमल बाबू आप यहां कैसे और उसने उस नव्युवक से विमल का परिचे कराया आप महात्मा पुरुश हैं काशी के सेवाश्रम के संचालक और यह मेरे मित्र मिस्टर खन्ना अभिहाल में इंग्लाइंड से ICF होकर आए है दोनों आदमियों ने हाथ मिलाया मंजुला ने पूछा सेवाश्रम तो खूब चल रहा है मैंने उसकी वाशिक रिपूर्ट पत्रों में पड़ी थी आप यहां कहां ठेरेवे हैं विमल ने होटल का नाम बताया खेल फिर से शुरू हो गया खन्ना ने कहा खेल शुरू हो गया है चलो अंदर चले मंजुला ने कहा तुम जाकर देखो मैं जरा मिस्टर विमल से बाते करूँगी खन्ना ने विमल को जलतीवी आँखों से देखा और अकर्तवा अंदर जला गया मंजुला और विमल बाहर आकर हरी हरी घास पर बैठ गये विमल का रिदय गर्व से फूला हुआ था आशा में उल्लास की चांदनी सी रिदय पर छिटकी वी थी मंजुला ने गंभीर स्वर में पूचा आपको मेरी याद काहे को आई होगी कई बार एक्षावी की आपको पत्र लिखूं लेकिन संकोच की मारे लिखना सकी आप मजे में तो थे विमल को यह उलाहना बुरा लगा कहां अभी हास से विनूद में मगने थी कहां उसे देखते ही गंभीरता की पुतली बन गई रूखे स्वर में बोला हाँ बहुत अच्छी तरह से था आप तो आराम से थी मंजुला आदरकंट से बोली मेरे भागे में तो आराम लिखाई नहीं मिस्टर विमल पिछले साल पती का देहान थो गया उन्होंने जितनी जायदात छोड़ी उससे ज्यादा कर्ज छोड़ा इन्ही उलजनों में पड़ी रही स्वास्ती भी बिगड़ गया डॉक्टरोंने पहाड पर रहने की सला दी तब से यहीं पड़ी वी हूँ आपनी मुझे खत तक न लिखा आपके सिर्क्या योही कम बोज है कि मैं अपनी भी चिन्ताओं का भार रख देती फिर भी एक मित्र होने के नाते तो मुझे खबर देनी चाहिए थी मन्जुला ने स्वर में शद्धा भर कर कहा आपका काम इन जगडों में पढ़ना नहीं है विमल बाबु आपको इश्वर ने सेवा और त्याग के लिए रचा है वही आपका शेत्र है मैं जानती हूँ आपकी मुझ पर दया द्रिष्टी है मैं कह नहीं सकती कि मेरे नजरों में उसका कितना मुल्य है जिसे कभी दया और प्रेम न मिला हो वह इनकी और लपके तो शमा की योग्य है आप समझ सकते हैं कि उनका परित्याग करके मैंने कितनी बड़ी कुर्बानी की है मगर मैंने इसी को अपना करतेवे समझा मैं सब कुछ सहलूंगी पर आपको देवत्व के उँची अस्थान से नीचे न गिरने दूँगी आप ज्यानी है संसार के सुक कितने अनित्य हैं आप खूब जानते हैं इनके प्रलोभनों में ना आईएगा आप मनुश्य हैं आप में भी एक्षाएं हैं वासनाएं हैं लेकिन इक्षाओं पर विजय पाकर ही आपने यह उचा पद पाया है उसकी रक्षा कीजिए और आध्यात में ही आपकी मदद कर सकता है उसकी साधना से आपका जीवन सात्विक होगा और मन पवित्र होगा विमल ने अभी अभी मनजुला को आमोद प्रमोद में कृड़ा करते देखा था खन्ना से उसका क्या सम्मंद है या भी वा समझ रहा था फिर भी इस उपदेश से उससे सच्ची साहनुभूती का संदेश मिला विलासिनी मनजुला उसे देवी के रूप में नजर आई उसके भीतर का अहंकार उसकी लोलुपता से बल्वान था सदभावना से भर कर बोला देवी जी आपने जिन शब्दों से मेरा सम्मान किया है मैं उसके लिए आपका एहसान मंद हूँ कहिए मैं आपके क्या सहायता कर सकता हूँ मनजुला ने उठते वे कहा आपके क्रिपा द्रिष्टे ही काफी है उसी वक्त खन्ना सिनेमा हौल से बाहर आता दिखाई दिया कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत दैन्यवाद जल्द मिलूंगी नई कहानी के साथ नमस्कार